Project किस्से कविताएं में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने सत्य घटना पर आधारित एक छोटी सी कथा प्रस्तुत करने जा रहा हूं, Duvidha Bhavishya Ki. प्रिंसिपल को बहुत से छात्रों व उनके माता-पिता से मिलना आवश्यक हो जाता है। कुछ छात्रों की गंभीर शिकायतों को देखते हुए उनके माता-पिता से बातचीत करना जरूरी होता है, जबकि कुछ को दुलारने पुचकारने के लिए, उनकी प्रतिभा को पुरस्कृत करने के लिए, उन्हें अनुशंसा प्रदान करने के लिए बुलाया जाता है, ताकि माता-पिता व स्कूल सम्मिलित प्रयास से छात्र के लिए उचित राह तलाशने व तराशने का मार्ग ढूंढ सके। 12 नवंबर की पीटीएम लोगों का आना जाना बना रहा। इसी बीच क्या देखता हूं कि बेचारी दुबली पतली सी महिला एक स्मार्ट सी लड़की के साथ सामने खड़ी है। संभवतः वह Srishti थी, कक्षा आठ की छात्रा, जिसे मैंने पहले कई बार देखा था अपनी सहेलियों व सहपाठियों के साथ विद्यालय प्रांगण में। हर पल उसके चेहरे पर एक मुस्कान रहती, एक संतोष घिरा रहता। प्रिंसिपल के लिए ऐसे दृश्यों को, ऐसे दृश्य की कल्पना हमेशा सुख देने वाली होती है, क्योंकि वह अपने छात्रों में राष्ट्र के सुनहरे भविष्य के दर्शन जो करता है। आज Srishti मेरे सामने मेरे कार्यालय में इस तरह खड़ी थी जैसे भयावह बवंडरों का सामना कर रही हो वह। उसके मनो मस्तिष्क में कितने ही प्रश्न तैर रहे थे, वह समझ नहीं पा रही थी कि कहां से शुरू करें। पहले वह बोले या उसकी मां। उसके हाथ में एक प्रार्थना पत्र भी था जिसे उसने बहुत संकोच के साथ मेरी ओर बढ़ा दिया, जिसे पढ़कर मुझे विश्वास नहीं हुआ। मेरे लिए यह सब कुछ अविश्वसनीय व दुखद भी था। वह कह रही थी, पिताजी ने असमय साथ छोड़ दिया। वे कपड़े सिलने का काम करते थे, स्वाभिमानी थे, दिन रात अथक परिश्रम करके शरीर को गला रहे थे। घर का गुजारा तो करना ही था। समझ नहीं पाए हम सब कि क्या हो गया था उन्हें। एक दिन उन्हें अस्पताल ले जाना पड़ा। डॉक्टरों ने ब्लड कैंसर घोषित कर दिया था।
इलाज चल रहा था अस्पताल में। आशाएं बंधी थी उनके साथ कि अचानक एक दिन वे हमें बीच मझधार छोड़कर चल दिए। विडंबना देखिए कि वैज्ञानिक प्रगतिमय युग में अस्पताल प्लेटलेट की व्यवस्था न कर सका था। तीन बहनें हैं हम, बड़ी भी यहीं पढ़ी है, वो कॉलेज में है और छोटी घर के पास एक छोटे स्कूल में पढ़ रही है। किस्मत में क्या लिखा है कुछ पता नहीं। पिताजी ने कभी किसी का बुरा तो ना किया था, फिर ऐसी विकट स्थिति में क्यों धकेल दिया हमें। वह बच्ची हर पल मेरे सामने आ जाती। उसके दो रूपों को मैं पहचानता था। एक जब वह अपनी कक्षा सहपाठियों के साथ मुस्कुराती, इठलाती, इधर उधर निकल जाती। दूसरा रूप जो अभी अभी उभरा है मेरे सामने, परेशान सी दुविधा में भविष्य के बारे में सोचती हुई वह। मैं विचित्र संसार में खो गया। अब हर पल वह बच्ची मेरे सामने आ जाती। विद्यालय की शिक्षा निःशुल्क हो जाने पर भी क्या वह स्वच्छंद जीवन जी पाएगी? उसका भविष्य, उसके परिवार का भविष्य क्या होगा? समाज के साथ साथ देश ऐसे बच्चों के दायित्वों का निर्वहन करने का बीड़ा क्यों नहीं उठा लेता? आज की राजनीतिक परिस्थितियों ने इस कदर विष फैला दिया है समाज में। स्वार्थ, मद व वैमनस्य के इतने बीज बो दिए हैं लोगों के बीच कि कहीं ऊंची जाति से संबंध रखना उसके परिवार का उसके लिए अभिशाप न बन जाए। यही प्रार्थना कर रहा था मैं ईश्वर से कि बचा लेना उस बच्ची को, उसके भविष्य को, उसके परिवार को।